नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Parveen Rana और आपका स्वागत है Algo Crab के Trading Tutorial के नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे Intramax Strategy के बारे में, जो ऑटोमेटिक ट्रेडिंग के लिए एक पावरफुल टेक्निक है। पहले चलिए हम एक छोटा सा ओवरव्यू लेते हैं Algo Crab Trading और हमारी पिछली वीडियो Eagle Trading के बारे में। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उसे ज़रूर चेक करें, क्योंकि वहां पर हमने Eagle Trading की एक इंटरेस्टिंग टेक्निक शेयर की है। रही बात Algo Crab Trading की, तो Algo Crab दोस्तों हमारा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू हम ऑटोमेटिक ट्रेडिंग की सर्विस प्रोवाइड करते हैं। आइए अब Intramax Strategy के कॉन्सेप्ट पर आते हैं। इस Strategy में हम Price Action की टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं जो हमें real time trading opportunity provide करती है। और इसे इसमें क्या होता है कि हम एक स्टार्ट टाइम और एंड टाइम का यूज़ करते हैं और उस टाइम फ्रेम के अंदर का हाईएस्ट हाई और लोएस्ट लो को स्टोर कर लेते हैं। Eagle Trading और इंट्रामैक्स के बीच का डिफरेंस समझते हैं तो उसमें दोस्तों Eagle Trading में हम सेटेड टाइम फ्रेम का जो कैंडल क्लोज होता है उसके बाद हम ये चेक करते हैं कि इस कैंडल ने हाई या लो ब्रेक करके क्लोजिंग दी है या नहीं दी है। वहीं इंट्रामैक्स में हम real-time बेसिस पर ट्रेड करते हैं। जब मार्केट का प्राइस हाई या लो के ऊपर या नीचे जाता है तो इमीडिएटली ट्रेड हो जाता है। इंट्रामैक्स के कुछ फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा ये है कि Strategy ट्रेड्स को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, हमें candle closing का वेट नहीं करना पड़ता, जिससे हम ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी को जल्दी कैप्चर कर पाते हैं। ये हमारे ट्रेडिंग डिसीजंस को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है। तो चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ किस तरीके से आप Intramax Strategy को यूज़ कर सकते हैं, क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं, किस तरीके से सेटिंग करनी होती है और कैसे आपका ऑटोमेटिक ट्रेडिंग स्टार्ट होगा। प्रोसेस बहुत ही आसान है, परंतु अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप प्रोसेस को तसल्ली से समझ पाएंगे और आपका ट्रेड ऑटोमेटिक हो पाएगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी व्यूअर्स पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं या फिर जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उनसे हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अगर आप ट्रेडिंग या Algo Trading करते हैं तो हमारे वीडियो पर आपको एक बहुत ही अच्छा कंटेंट देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं, क्योंकि बेल आइकन दबाने से हमारे नई वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती है। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमारे प्लेटफॉर्म पर आने के बाद आपको लॉगिन करना होता है। लॉगिन साइन अप के काफ़ी वीडियोस में बना चुका हूं, तो बार-बार उसको बताने से टाइम ज़्यादा जाता है, तो इसके लिए मैं आपको आ, सीधा आगे लेकर जा रहा हूं और मैं लॉगिन करा रहा हूं। तो जब लॉगिन आप करते हैं तो उसके बाद डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। डैशबोर्ड पे वन बाय वन स्ट्रेटजीज़ के बारे में हम आपको वीडियो में जानकारी दे रहे हैं। सबसे पहला वीडियो हमने Eagle के बारे में बनाया था, आज का वीडियो इंट्रामैक्स के बारे में। अगर आपका इसका डिस्क्रिप्शन देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, इसमें आपको इसका पूरा इंग्लिश में इसका डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा।
और आपको अगर समझ नहीं आता है तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको बाकी का भी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, जैसे कि हर एक वीडियो में मैं बताता हूँ, आपको अपना ब्रोकर लिंक करना होगा। तो broker linking is most important for the algo trading. अगर आपने ब्रोकर लिंक नहीं किया तो आपका ट्रेड कहीं नहीं जाएगा, आपके ब्रोकर के पास नहीं जाएगा और आपका ऑटोमेटिक ट्रेडिंग कंप्लीट नहीं होगा। तो सबसे पहले ब्रोकर का सिलेक्शन करना होता है। यहाँ पर अलग-अलग ब्रोकर्स हैं, इन ब्रोकर्स में से किसी भी ब्रोकर के थ्रू आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आज चुना है Alice blue का अकाउंट और Alice blue में क्लाइंट आईडी डालने के बाद मुझे अपडेट करना होता है और अपडेट के बाद गेट एक्सेस टोकन करना होता है। जैसे कि मैंने इसमें ऑलरेडी आज टोकन लिया हुआ है, अगर आप देखेंगे तो आपको दिखेगा टोकन इज़ वैलिड का मैसेज आ रहा है। अगर आपको टोकन लेना है तो आपको गेट एक्सेस टोकन पे जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन आईडी, पासवर्ड वगैरह एंजल की सारी डिटेल डालनी होती है और डिटेल डालने के बाद टी डालना होता है, उसके बाद आपको टोकन मिल जाता है। और यहाँ पर क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी टोकन है तो मैं टोकन का प्रोसेस नहीं करूँगा ताकि हमारा टाइम बच सके। मैं सीधा Strategy पे आता हूँ। अब यहाँ पर दो अलग-अलग चीज़ें हैं दोस्तों। पहली चीज़ है कि आप ट्रेडिंग करते हैं फ्यूचर्स में, सेकेंड चीज़ है कि अगर आप ट्रेडिंग करते हैं ऑप्शंस में। तो मैं आपको वन बाय वन दोनों का प्रोसीजर समझाता हूँ। अगर आप फ्यूचर में ट्रेडिंग करते हैं तो आप यहाँ पर जाएंगे ऑल्टो ट्रेडिंग में, Algo Trading के टैब में, और यहाँ पर आपको कस्टमाइज Strategy के टैब में जाना होगा। कस्टमाइज Strategy के टैब में आपको कुछ कार्ड्स दिख रहे होंगे, मैं इनको रिमूव करता हूँ और नया कार्ड यहाँ पर एक लगाता हूँ, जिससे कि आपको तसल्ली से और आसानी से चीज़ें पता चल पाएँ। तो ये मैं एक एक करके सारे सिंबल्स को डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ से ये मैंने डिलीट कर दिया। अब हमने एक नया सिंबल क्रिएट करेंगे निफ्टी का। देखिए जैसे यहाँ पर इंट्रामैक्स सिलेक्ट किया हमने, उसके बाद हम यहाँ पर निफ्टी का कॉन्ट्रैक्ट सिलेक्ट करेंगे। निफ्टी हमें जाना है जुलाई में। निफ्टी जुलाई का कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको दिख रहा होगा। इस कॉन्ट्रैक्ट को सिलेक्ट करना है। इंट्राडे Strategy है दोस्तों, तो एम आई एस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप नॉर्मल करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकता है। आपको इंट्राडे करना है। उसके बाद निफ्टी की क्वांटिटी लिखनी है, जितनी भी क्वांटिटी में आपको ट्रेड करना है। अगर आप मल्टीपल लॉट्स में करना चाहते हैं तो उस हिसाब से पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ लॉट वाइज आप इसको सेट कर सकते हो। स्टॉप लॉस आपको देना है। मान लीजिए मुझे पच्चीस पॉइंट का निफ्टी में स्टॉप लॉस और टारगेट लगाना है, तो यहाँ पर टारगेट भी पच्चीस और स्टॉप लॉस भी पच्चीस रख दिया। अगर आप टारगेट स्टॉप लॉस नहीं लगाना चाहते, आप चाहते हैं कि ऊपर नीचे होने पर आपका वाइस वर्सा ट्रेड हो, अगर हाई लेवल ब्रेक करे तो बाय हो, लो लेवल ब्रेक करे तो बाय का पोजीशन कट जाए और सेल हो, तो आप स्टॉप लॉस टारगेट को इस तरीके से ऑफ रख सकते हो। अगर आप ऑन करेंगे तो आपकी क्वांटिटी यहाँ पर दिख रही है। उसके बाद आते हैं इंट्राडे टाइम पे। अब देखिए दोस्तों, टाइम फ्रेम का यहाँ पे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। टाइम फ्रेम से आपको आप इसको इग्नोर कर सकते हो या कुछ भी टाइम फ्रेम सेट कर सकते हो, क्योंकि ये Price Action की Strategy है तो इससे टाइम फ्रेम या candle closing का कोई लेना देना नहीं है।
अब यहाँ पर टाइम लिखा हुआ है, देखो डिफ़ॉल्ट टाइम लिखा हुआ है मार्केट ओपनिंग से पंद्रह मिनट का, यानी कि सवा नौ से साढ़े नौ। लेकिन ये तो टाइम अभी गुजर चुका है, अभी जो टाइम चल रहा है वो बारह बज के उनतीस मिनट चल रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, अपने हिसाब से टाइम सेट करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे डाला बारह बज के उनतीस मिनट और यहाँ पे हमने डाला और यहाँ पर हमने डाला बारह बज के बत्तीस मिनट, ठीक है। तो बारह बज के उनतीस मिनट से बारह बज के बत्तीस मिनट, तीन मिनट, सिर्फ तीन मिनट का ये मूवमेंट कैप्चर करेगा और तीन मिनट का हाई या लो सेट करके यहाँ पर आपको दिखाएगा कितना आ रहा है और उस हिसाब से ट्रेडिंग भी करेगा। तो देखिए यहाँ पर हमने इसको स्टार्ट कर दिया। अब हम इसको इस तरीके से स्टार्ट का बटन प्रेस करेंगे, अब आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो गया। अब हमें दोस्तों वेट करना है तीन मिनट का। अभी बज रहे हैं बारह बज के तीस मिनट, तो अभी हमको तीन मिनट और वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे जब आप इसको टैब को क्लिक करेंगे तो यहाँ पर स्टार्ट टाइम और एंड टाइम के साथ साथ आपको बुलिश और बेयरिश का भी प्राइस दिखेगा, यानी कि आपको दिखेगा कि किस लेवल के ऊपर मार्केट जाने पे बुलिश होगी और किस लेवल के नीचे मार्केट जाने पे बेयरिश होगी। तो चलिए दोस्तों दो तीन मिनट का वेट करते हैं, उसके बाद वीडियो को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो ऑलमोस्ट टाइम पूरा हो चुका है और अभी हम देखेंगे किस तरीके से यहाँ पर अब हमको दिखाएगा कि क्या लेवल है। एक में एक सेकंड का हमको वेट करना पड़ेगा। बारह बज के तैंतीस मिनट समथिंग कुछ टाइम हो रहा है। तो जब बारह बज के चौंतीस मिनट होंगे तो अब हमको एक लेवल से दिखाएगा। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर रनिंग आ रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे कि बियरिश और बुलिश के लेवल्स आ रहे हैं। उन्नीस हज़ार तीन सौ छियानवे का बुलिश लेवल था और बियरिश लेवल था उन्नीस हज़ार तीन सौ नवासी का। तो ये हमारा सेटेड टाइम था। आप हाई और लो सेट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं ब्रोकर के पैनल पर जाकर भी कितना था। अभी एंट्री आ गया हमारा 900 कुछ पे। स्टॉप लॉस इसने दिखाया है उन्नीस हज़ार चार सौ इक्कीस और टारगेट इसने दिखाया उन्नीस हज़ार तीन सौ इकहत्तर का, जो कि हमने सेट किया था ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स का, उस हिसाब से ये चल रहा है। तो इसमें अभी ये ट्रेड बन गया है। अब इस ट्रेड को हम कंटिन्यूस चलने देते हैं और मैं आपको ब्रोकिंग पैनल पे भी दिखाऊंगा किस तरीके से ट्रेड गए, लेकिन उससे पहले अभी हम ऑप्शन के लिए भी सिंबल क्रिएट कर लेते हैं। अब ऑप्शन स्ट्रेटजीज पे आप गए, आपको यहाँ पर ऑप्शन के लिए सिंबल क्रिएट करना है। इनको भी मैं रिमूव कर देता हूँ, जो सिंबल्स अभी क्रिएटेड हैं हम नए सिंबल बनाएंगे और उनमें ट्रेडिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमने इंट्रामैक्स सिलेक्ट किया दोस्तों फिर से, और हमने उस वाले में निफ्टी में ट्रेड किया था, इस बार हम बैंक निफ्टी में करेंगे। एक्सपायरी डेट हमने डाला वीकली एक्सपायरी का, यहाँ पर जुलाई का कॉन्ट्रैक्ट और यहाँ पर ईयर। इस तरीके से आपको डेट और मंथ डालना है। अगर आप Alice blue यूज़ करते हैं और आपको लास्ट वीक की कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायरी पे ट्रेड करना है तो आपको डेट नहीं डालनी है दोस्तों, ये बात ध्यान रखना। वहीं अगर आप एंजल ब्रोकिंग के कस्टमर हैं, आपका एंजल ब्रोकिंग पे अकाउंट है, तो आप चाहे वीकली चाहे मंथली कोई भी कॉन्ट्रैक्ट में काम करें, आपको डेट डालना अनिवार्य है। अगर आप डेट नहीं डालेंगे तो आपका ट्रेड नहीं जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट सूचना थी।
तो इसको आप बहुत ध्यान से दीजिएगा। उसके बाद आते हैं यहाँ पर एम आई एस करना है, क्वांटिटी पंद्रह हो गई है अभी चेंज होके, पहले ट्वेंटी फाइव थी अभी पंद्रह हो गई। और इसका टारगेट भी मैं पच्चीस रखता हूँ और इसका स्टॉप लॉस भी मैं पच्चीस रखता हूँ। अब ये पच्चीस जो है वो दोस्तों फ्यूचर का नहीं, ये ऑप्शन के हिसाब से काम करेगा। जब ये ट्रेड आएगा तो ये ऑप्शन में ट्रेडिंग लेगा और उस हिसाब से ऑप्शन का पच्चीस पॉइंट का स्टॉप लॉस या पच्चीस पॉइंट का टारगेट सेट करेगा। यहाँ पर भी जैसे मैंने आपको बताया टाइम फ्रेम से कोई लेना देना नहीं है, मैं इसको एम थ्री कर देता हूँ। और यहाँ पर हमने टाइम डाला बारह बज के छत्तीस, बारह बज के तैंतीस मिनट से लेके हम बारह बज के सैंतीस मिनट का डाटा लेंगे, ठीक है। तो ये पीएम मैंने कर दिया है, स्क्वायर ऑफ टाइम जो तीन बजे का है, स्क्वायर ऑफ टाइम का भी मतलब मैं आपको बताऊंगा। पहले इसको स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि ये टाइम होने वाला है, और इसको यहाँ पर से सिंबल को क्रिएट कर दिया, स्टार्ट कर दिया। अब हम देखेंगे दोस्तों बारह बज के सैंतीस मिनट पर आएगा तो ये हमें डेटा देगा बुलिश और बियरिश का। ये हमें बताएगा कि जो पीरियड हमने सेट किया है उस पीरियड्स के हाईएस्ट हाई और लोएस्ट लो क्या हैं, और उसके ऊपर ये ट्रेड कर देगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि इस तरीके से ये आपको डेटा दिखा दे रहा है। तो आप ये देख सकते हैं इसने बाय का रेंज दिया है पैंतालीस हज़ार दो सौ इक्यासी का और सेल का रेंज दिया है पैंतालीस हज़ार दो सौ उनसठ का, ठीक है। अब ये ट्रेड चालू है, मतलब ये चेकिंग चालू है, ट्रेड होगा अभी जब ये अस्सी के ऊपर जाएगा, इक्यासी के ऊपर जाएगा, तब तक हम यहाँ पर अपना देख लेते हैं। ये जो हमारा था सिंबल जो हमने क्रिएट किया था ये अभी भी रनिंग है दोस्तों, और यहाँ पर इसका जो टारगेट है वो आपका चार सौ इक्कीस का है, लेकिन प्राइस अभी भी सेम चल रहा है। तो दोस्तों अभी हमें वेट करना होगा कि हमारे प्राइस के ऊपर या नीचे ये जाए और उसके बाद इसका ट्रेड हो और मैं आपको उसके बारे में आगे बता पाऊँ, ठीक है। तो ये दोस्तों देखो दो सौ अट्ठासी चला गया। अभी हम इसको रिफ्रेश करके देखेंगे तो हमें यहाँ पर सिग्नल दिखेगा। कई बार दोस्तों लाइव में यहाँ पर ये दिखा नहीं पाता क्योंकि हर एक हर सेकंड बाद ये अपडेट होता है तो यहाँ पर दिखा नहीं पाता। यहाँ पर आप देख सकते हो ये रनिंग दिखा रहा है, ठीक है। और प्राइस भी जो चला गया, और ये देखो ऑप्शन का जो प्राइस दिखा रहा है, एंट्री दिखा रहा है वन सेवन नाइन, टारगेट दिखा रहा है टू ज़ीरो फोर और स्टॉप लॉस दिखा रहा है वन फिफ्टी फोर समथिंग। तो अभी देखेंगे आप दोनों सिग्नल हमारे चल रहे हैं। जो नॉर्मल Strategy वाला था दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे वो भी चालू है और ये रनिंग दिखा रहा है, और जो हमारा नया सिग्नल बना है ये भी चालू है, यहाँ पर आप देख सकते हो। ये देखिए आपको यहाँ पर ये दिख रहा होगा कि बैंक निफ्टी छः जुलाई पैंतालीस तीन सौ की कॉल यहाँ पर बाय हुई है, यानी कि मार्केट ऊपर जाने की तरफ ब्रेकआउट हुआ था तो कॉल बाय हुई है।
और जैसे ही अब इसमें सेल सिग्नल आएगा तो ये कॉल को क्लोज कर देगा और सेल के लिए पुट को बाय कर लेगा। तो जो लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं, जिनके पास कम पैसे होते हैं, कम फंड होता है और वो ऑप्शन ट्रेडिंग करने की गुजारिश रखते हैं, तो वो आके हमारे प्लेटफॉर्म पर यहाँ से ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हैं। सबसे पहला प्रोसेस यही है कि आपको अपना ब्रोकर लिंक करना है। उसके बाद अगला प्रोसेस है कि आप सिंबल क्रिएट करके उसको स्टार्ट कर सकते हैं, ट्रेड ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ब्रोकर लिंकिंग का जो प्रोसेस है वो हर रोज़ करना होता है, यानी कि वो 24 घंटे बाद ख़त्म हो जाता है तो दोबारा से नया करना होता है। अगर आप इसको इसी ट्रेड को अपने ब्रोकर पैनल में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ब्रोकर पैनल पर जा सकते हैं। यहाँ पर ऑर्डर बुक दिखेगा, ऑर्डर बुक में आपको इस तरीके से ये सिग्नल दिखाई देंगे। आप ये देख सकते हो, ये दो सिग्नल जो हैं वो अभी हमने जो ट्रेड किए हैं उसके हैं और ये उसके बारे में सक्सेस की इन्फॉर्मेशन दे रहा है। ट्रेड जो है ब्रोकर अकाउंट पे नहीं गया बिकॉज हमारे अकाउंट में उतना फंड हमने डाल के नहीं रखा हुआ। मैं आपको अकाउंट लॉगिन करके भी दिखा देता हूँ। टी ओ टी पी डालना होगा जो कि हमको गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप से मिलता है। अभी तो ज़्यादातर ब्रोकर्स का टी ओ टी पी एनेबल हो गया है, मतलब ज़्यादातर ब्रोकर्स टी ओ टी पी को मस्ट प्रायोरिटी पे ले रहे हैं, तो इसके लिए अब तो सबको मालूम चले गया होगा किस तरीके से टी ओ टी पी जनरेट करना है। और अगर नहीं आपको फिर भी पता तो फिर आप हमारी वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ये कुछ सेबी का नया रिस्क डिस्क्लोज़र ये बता रहे हैं आपको। ओके, सो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा कुछ इन्वेस्टमेंट हमने डाला हुआ है, लेकिन वो सब हमने स्टॉक्स में परचेज़ किए हुए हैं, इसलिए हमारे अकाउंट में फंड नहीं है। तो अगर आप यहाँ पर ऑर्डर बुक में जाएंगे तो आपको दिखेंगे कि जो एग्जीक्यूट ऑर्डर हुए हैं, ये दो एग्जीक्यूट ऑर्डर हैं हमारे, जो हमारे प्लेटफॉर्म एल्गो से आए थे। और अगर आप ट्रेड बुक में जाके देखेंगे पोजीशंस में तो आपको कोई पोजीशन नहीं दिखेगी बिकॉज ऑर्डर रिजेक्ट हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑर्डर रिजेक्ट हो गया, रीज़न ये है। साथ में उसकी ऑर्डर आईडी मिलती है, हर एक ऑर्डर की एक ऑर्डर आईडी होती है जो कि हमारे हर एक ऑर्डर पर होती है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, इस तरीके से ये आपको डिटेल दिखा रहा है प्रॉपर। तो ये था दोस्तों कि किस तरीके से Eagle Trading काम करता है। और साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे आप तो ये रनिंग सिग्नल्स की इन्फॉर्मेशन भी देता है। यहाँ पर आप सिग्नल्स में जाएंगे तो सिग्नल्स में आपको सिग्नल्स की इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी, किस तरीके से क्या क्या सिग्नल चल रहे हैं उसके बारे में आपको जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों अगर आपको ट्रायल लेना है, इसका आपको यूज़ करना है प्लेटफॉर्म, तो आप Algo Crab की वेबसाइट पर जा सकते हैं, जहाँ से आपको छः दिन का फ्री ट्रायल मिल जाएगा। छः दिन के फ्री ट्रायल को आप यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद अगर आपको प्लान पसंद आता है तो आप परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading. और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलता हूँ अगले वीडियो में, bye bye, take care and happy trading once again guys.